हलू बेटे किमियों तुसी सारे ठीको ना मैं थर्डी रेनु मैं ते बेटे मैं थर्डा वेलकम कर दियां अपनी मैट्स दी क्लास दे विच ते अपने स्कूल दे यूट्यूब चैनल देवस्मा स्मार्ट स्कूल दे आज मैं इस तो पहला कि थानुप पढ़ाना शुरू करां बेटे मैं थर्डा सब्दा थैंक्स करना चान दियां क्योंकि आपने चैनल दे 800 प्लस सब्सक्राइबर होगे सारी सपोर्ट दे लए थैंक्यू बेटे ते मैं चौनिया कि जो भी हुने वीडियो देख रहा है गया जिने हजे तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किता प्लीज सब्सक्राइब कर लाजे थैंक्यू सो गयरी मच बेटे तो उसी इस तरह ही सपोर्ट कर दे रहो कि असी इस तर सारे मैसजजी आ दे एंस्टा ते मैसजीश आ दी आ वार्ट सप ते मैसजीश आ दे आ ठेंक्स लई एंडए अवरीगिनग थड़ी फीडबेक मैंटर कर दिया भी है थैंक्यू सॉ वरी मच चलो ता फिर आज आज आपा अपना टाफिक स्टार्ट कर दे cloth दे बेटे जिमे ते आज आपा हां question number 4th, 5th ते सारे parts ते 6th question करांगे बेटे जेड ने एत तिन्नों questions कर ले यानि question 4th, 5th and 6th जिन्हों नों ये समझ आगे ता मैं थर्डे नाल battle आ सकती हैं इस गाल ते कि उन्नों AP सीरीज ओनतों perfectly कोई रोक नहीं सकता 10th वे च्वी ते even plus 1 च्वी जो तुसी math opt करोगे ता as a subject ता क्योंकि वेदे चे tricks है जे तुसी और चीजनों समझ आदे हो ता तुसी AP सीरीज समझ आदे हो ठीक है चलो आप अपना topic स्टार्ट कर दियां ते लेकिन जे तुसी हजे चैनल सब्सक्राइब नहीं कीता ता प्लीज सब्सक्राइब करतो बेटे चलो फिर आपना स्टार्ट कर दियां अपनी exercise 5.2 दा question number 4 बेटे हां जी राजे ता अपने question number 4 दी statement किया statement नो बहत ही त्यानल सुनने ते समझना है विटे statement ची सबकोश्या which term of the AP 3,8,13,18 and so on is 78 तो ये दा मतलब समझो कि AP दी केड़ी टरम which term? केड़ी टरम वियो केड़ी टरम होएगी एस AP दी which is 78 मतलब जेड़ी 78 होएगी तुसी ये नो होट जादा detail था नो समझो निया केड़ा मतलब ये है कि जेकर 3,8,13,18 ऐस्तरा ही चलदा जाएगा ता किते जाके अपने को ले 78 आएगी मतलब कि आपनो नो नहीं पता पहली कहल था कि 78 आएगा या नहीं आएगा ते जेकर आएगा भी ता ओ किन्वे नमबर ते आएगा यानि which केड़ी टर्म होएगी जदो आपनो इस तरह नहीं पता हुनदा बेटे ता आपनो किस कंसीडर कार लेने या ए एन कंसीडर कार लेने या ठीक है इस चीजनो त्यांच रखना है बेटे क्योंने पुछिया which term of the AP is 78 किस AP दी which term केरी टर्म जड़ी है खोद की होएगी 78 ता सब्तो पहला तुसी जो थानू गिवन है ना और प्रापरली लिखना होन देखो ए देविश थानू A किन्नी गिवन है A है गिया बेटे 3 ठीक है ना ओके ते D D ता होन थाड़िया टिप्स दे हो चुक्या राजे A2 माइनस A1 राइट A2 माइनस A1 ता ओकिन्ना होएगा बेटे 8 माइनस 3 मतलब के 5 ता D किन्ना होगया 5 और मैं थानू की किया राजे कि जड़ी टर्म जड़ी 78 है बेटे ओकी है ता अनू पता नहीं किन्वे नमबर ते होगी ता जड़ी अपा A1 दा फार्मूला किता सी गा A1 दा मतलब ही किसी मैं थानू समझाया सी अपने प्रिविएस वीडियोस देविट इप तुसी हजियो वीडियोस नहीं देखिया अपा फाइब वीडियोस अपलोड कर चुक है सारी यहां 5.1, 5.2 एंड सारा कॉंसेट क्लियर किता है जिदे विच मस्ट वाच दूस वीडियोस बेटे ता जड़ी 78 है A N कंसीडर करांगे बेटे यानो A N मतलब कोई V टर्म हो सक दिया ता फिर 78 नहीं अपा की लिखांगे A N ठीक है A N is 78 राइट बट नौ थनू A N दा फॉर्मूला याद है न आपा बहुत ज़्यादा कार चुक है लास्ट वालियां तिन्नों वीडियोस दे वेच A N दा फॉर्मूला की फॉर्मूला यान दा A N A plus N minus 1 इन्टो D बेटे हांज बेटे ता फिर A N की निदित्ती होई आपा नो 78 ठीक है न A N 78 होगी and A की नहीं बेटे A is नजरा रहे है चलो मैं हून दिखानी आ A की नहीं 3 and D की नहीं 5 ता पुट कार देने आपा फिर A दी जगा ते की आगे आपने को ले 3 ठीक है ते दी जगा ते की आजेगा राजे 5 आजेगा ठीक है ओके देन मल्टिप्लाई कर लाँगे आपां सो इजी we know it very well ओके ता एक नहीं मल्टिप्लाई करांगे ता 5N ठीक है 5 नो मैनस 1 ना मल्टिप्लाई किता मैनस 5 oh sorry 5N ठीक है टीक है टीक है तो भी मिस्टीक हो जान दिया कर दे कर दे ता रपीट कर दिया AN A plus N minus 1N to D AN अपने को ले 78 A3 सी राजे D किनना सी 5 ता एस 5 नो N नल मल्टिप्लाई किता ता 5 नो 1 नल भी मल्टिप्लाई किता ठीक है 9 मिस्टेक नहीं करनी मैंनों बिल्कुल पसांद नहीं कि कोई integers दी मिस्टेक करें ठीक है ता प्लस माइनस की हो जेगा माइनस 3 माइनस 5 की होएगा बेटे प्लस माइनस माइनस जिता आनों integer चाहजे वी कोई issues है ना integer वाली हम वीडियोस देखो अपने या प्लेलिस दे विच किनना आया राजे 80 ओके 5 N ठीक ता फिर N दी वैल्यू फाइंड आउट करने आ ता 5 ओवर चागया 80 अपन 5 बेटे ता 80 अपन 5 यानिके 16 5 जा 80 ओन थानों टेबल्स ता आने चाहिए थे है ना टेबल्स आपने 10th क्लास तक ता अपने टिपस थे होने चाहिए थे है ता N is equal to किनना आगया 16 एदा मतलब है जड़ी 78 है बेटे ओक किन्वी टर्म होई 16th मतलब A 16 जड़ है ओकिनना 78 and that is so easy ठीक है as I always say when you got the answer then smile please ठीक ओके चलो होना पा कोशन नमबर फिफ्थ दा फिर्स्ट पार्ट कर दिया हां जी राजे कोशन नमबर फिफ्थी स्टेट्मेंट समझांगे अपा find the number of terms in the following देखो some somehow उस तरह दा ही है गया लेकिन पुछन दा तरीका different है गया ओदे बिच उनने पुछ्छे ऐसी कोशन नमबर 7, 13, 19 and so on ते लास्ट ये कोशन पाके 205 लिखिया और तुसी मेरे को लोग वर्ड सुनिया होना है लास्ट ठीक है ये दा मतलब हो गया भी 205 ये दी लास्ट टर्म है ठीक मतलब 7, 13, 19 ये दी लास्ट टर्म है और लास्ट टर्म ता पता लगा भी लास्ट है लेकिन किन्वी विच वी डॉर्ण नो ठीक है तो अपी सीरीज दे विच अगर आपा टर्म बारे नहीं जान दे कि विच टर्म इट इस आपा उनू की कंसीडर कर दिया अन ठीक है आपा इते लास्ट टर्म वैसे आपा इनू चलो ली लिख दिया लेकिन आपां इते जाबनो अन गाँए कि कंसीडर करांगे बिकर्स आपानू नहीं पता कि ये किन्वी टर्म है गया ठीक है तह आपानू जो होने ते पता है वो आपा पता लिख लैने सल दे जामांगे तब 205 चेडियान और किन्वे नमबर ते आओगे मतलब किन्य आँ टाम्स आए दे वेट राइट चलो अपने विच लिख देयां पहला जो भी गिवन है गए टेप ए अपने को ले किन्ना राजे 7 ठीक है एक इन्ना है गए 7 डी किन्ना अपने को ले A2 माइनस A1 मैंनो ये शोर शॉर्ट है कि थोन्नो ये चीज़ां बहुत इजी लग रही होन गया कि होन ता मैं मैं ही रपीट कर दे रहां देया सानू ता आँद आए सारा कुश बट मेरी हैबिट है समझो आँदी बारी बारी A2 13 माइनस 7 ता डी किन् प्यार मैं होने की दस्या की 205 वैसे ता लास्ट मैं क्योंकि सीरीज चल दी जारी चल दी जेयारी चल दी जा धाते एते कॉमा पाके letzttak की लिख्या हो ये 205 मतलब ये लास्ट सामधा ओ अपालास्टम रमनू यानि ये लास्ट है इन्नू अपा की लिखांगेopher a-n मतलब Hag चुली यह अपने को ले की है गिया AN means 205 ठीक है यानि AN अपने को ले किनना है गया बेटे 205 है ठीक है Now sum is very easy for you and मैंनो पक्का पता है कि हुन थाड़े ले यह कोछ भी नहीं है बिल्कुल तुसी मक्खन मला इवंगो यह sum कर देना है AN दा formula now ठीक है A plus N minus 1 into D AN किनना राज़े 205 A किनना नजर आ रहे है लोथन दिखा दिन्या A is 7 A किनना है गया बेटे 7 and N we don't know D किनना है बेटे D हैगा 6 Now it's so easy मैंनो फटा फट करन लागे होने है मेरे ख्याल विच कि मैंनो solve करन देना है नहीं इस तो पहलना आसी solve कर देना चलो multiply करो इननो फिर 6 N N minus 6 ठीक है बेटे Very good Now 205 Okay Plus minus की होईगा बेटे Minus Intichers are always there 7 minus 6 Plus minus minus greater number the sign 1 आ गया बेटे Plus 6 N ठीक है N दी value find out करनी है तब 1 आपनो Left टे shift करना पैना इस करके एकी आगया Minus 1 Is equal to 6 N ठीक है 205 minus 1 Is equal to 6 N हांजी बेटे 200 minus 1 Is equal to किना आया 204 That is 6 N तब 1 दी value find out करनी है 204 अपन 6 होंटो सी ठेपल है दा Read करो 6 दा अगर नहीं आन दा तब आव्यसली यसे नो Divide कर लांगे है न 6 3s are 18 2 And 4 6 4s are 24 ठीक है तब फिर अपने को ले किनना आगया 34 N 34 on दा मतलब है हांजी N 34 on दा मतलब है कि यह लास्ट टर्म सी न जड़ी अपने को ले 205 जड़ा सी गा पहला था ही पता चाल गया कि A जड़ी है 34th नमबर ते है 205 ते टोटल टर्म सी गिनना हो गया फिर 34 जेकर 205 यानि 25 4 वे नमबर ते है 34th नमबर ते है यह ही लास्ट है इत मीन्स टोटल टर्म सी गिनना हो गया बेटे 34 इत मीन्स N 34 आन्दा की मतलब हो गया कि टोटल नमबर आफ टर्म सी गिनना हो गया इस इक्वल तो 34 ठीक है कि टोटल नमबर अफ टर्म सी गिनना ने 34 ने बेटे and smile now because you have solved the sum बेटे इस तरह आगे एपी सीरीज दे चलो फटा-फट सेकिंड पार्ट भी कर लेने आएदा हांजी बेटे ता फिरता हनू कोशन नमबर फाइव दा फस्ट पार्ट ता समझ आ गया है ना ता वीडियो तो सी लाइक करती हो नहीं है ता होना आपकोशन नमबर फाइव दा सेकिंड पार्ट कर दियां विदाउट वेस्टिंग अनी टाइम सेम स्टेटमेंट मतलब सेम टाइप ऑफ स्टेटमेंट कि अपने को ले एपी सीरीज देती होई है तो दिवेचे लास्ट रम देती होई है तो अपना नमबर फाइव दाम्स पता करनी है ठीक है बेटे लेकिन थोड़ा जा डिफिकल्टी दा लेवल इंक्रीज होगे क्योंकि फ्रेक्शन आगी बट दुछी डरना नहीं क्योंकि मैं था उन्हों फ्रेक्शन वाले सम पहला भी करा चुकी है माइनस 47 की है इन्हों नहीं पुलना यह अपनी लास्ट रम हैंगी है ठीक है तो अन्हों पता ही है अपपा पिछे कार चुके हैं बेटे A1, A2 and A3 ठीक है दीज आर A1, A2 and A3 ओके तो ए बेटे ए दिच किन्नी है गिया है 18 चलो पहला में था अन्हों फ्रेक्शन सौल करवादा फिर A लिख दिया 18 ओके 15 टूजा 30 प्लस 1 करांगे बेटे 31 तो 31 बाए 2 आया तो 13 आया and so on ठीक है जाद रखोंगे नहीं वादी गल ओके तो A अपने को ले किन्नी आई बेटे फिर A अपने को ले आगी 18 ठीक A 18 आई तो आपपा हम फाइंड आउट की करना है बेटे D करना है D की होंदा है A2 माइनस A1 और तुसी पुल नहीं जाना मैं था नुद 10 चुक्की होई याँ भी A1 है ठीक है ना and A की है A2 है and this is A3 जे करें AP सीरीज आया तो फर्स्ट आम A1 सेकेंड A2 थर्ड A3 अगर तुसी concept नों चंगी तरह समझना है अगर तुसी मेरे नल नमे जुड़े हों ता तुसी जूर पिछलियां वीडियोस नों देखो बेटे A2 माइनस A1 मतलब 31 बाइ 2 माइनस A3 ओवर LCM किनना आया बेटे ओवर 1 आया कुछ नहीं है गा ता ओन LCM लवांगे ता LCM किनना आएगा 2 आएगा है ना चलो इदिनाल डिवाइड करांगे इदिनाल मल्टिप्लाई प्राणी गया ले 2 नू 2 नाल डिवाइड किता 1 1 नू 31 नल मल्टिप्लाई किता 31 आगया ठीके 1 नू 2 नाल डिवाइड किता 2 नू 1 नल डिवाइड किता 2 आगया 36 आगया ठीके प्लस माइनस किनना आया पेटे प्लस माइनस किनना आएगा माइनस 5 बाए 2 मतलब के जेड़ी अपने कोले D आ चुकी है बेटे D किननी आगी अपने कोले माइनस 5 बाए 2 आ चुकी है ठीक है छो जो D माइनस 5 बाए 2 आगी ता अमने कोले L किनने सी L अपने कोले माइनस 47 सी L दा actual मतलब की है गया A N L की हुन दिया बेटे A N हुन दिया है न ठीक है न मैंनों पता दुसी पुल लेनी हो बहुत स्याने हो ता अपने कोले L याने की A N की न दित्ती होई है माइनस 47 ता आपा फिर A N दा फॉर्मूला लामां की जड़ा की थोड़ियां टिप्स दे हैगा A N दा की फॉर्मूला बेटे A प्लस N माइनस 1 इन्टू D ठीक है न हुन A N की न है माइनस 47 A की नी सी अपने कोले 18 लिखे है न नोट बुक दे N माइनस 1 ते D की न है माइनस 5 बाई 2 होन त्यान रखना है मिस्टेक दी समभावना बहुत चाद है हाँ जी तब माइनस 47 18 9 जदो तुसी इन्नों मल्टिप्लाई करोंगे N दे नाल तक इन्ना आएगा माइनस 5 बाई 2 N ठीक है जदो तुसी इन्नों मल्टिप्लाई करोंगे एदे नाल माइनस नू माइनस नाल मल्टिप्लाई करिए तो ओक इन्ना अंदा है बेटे प्लास 5 बाई 2 आगया ठीक है न यह तो तक कोई इशू नहीं ना हैगा ओके अगे देखो 30 कोड़ी होन तू यह थ्री वेज है गया एस एक्वेशन नू सॉल्ब करन दे फरस्ट है फरस्ट है कि तुसी सारियां कॉंस्टन्ट अमनो फर्स्ट एप दे वेची लेफ्ट हैंड साइड ते मोब कर दो मतलब माइनस 47 है 18 बेदर आके माइनस फरस्ट एप पाई 2 इदर आके माइनस हो जुगा ते फिर आपा इन्हों सॉल्ब करतांगे बेस्ट वेज यही वाल है ठीक है इन्नू यह अपा सॉल्ब कर इस तरी किना ली करांगे एंड सेकिंड वेज इस सेकिंड वेज यह वाल है कि तुसी पहला इनना दुनानों इदर प्लस करो ते उस तो बाद इन्हों मूब करो एंड थर्ड वान इस थर्ड वान इस कि जस्ट एक दा ल्सी एम कि एदर ल्सी एम किनना लेलो 2 ठीक है इस तरी किनना ली करके ता अनों दुखाने है कि सपोज अपा इदर क्योंकि ओवर्च किनना है गया 2 इदर कुछ नहीं इन्हों 1 लिखांगे तो 2 एलसी एम आगया अपने को ले ठीक है 2 एलसी एम आया थे 18 तूसा 36 बन गया बेटे तो ने थे 2 ता है गया इसकर के उपर कोई मुल्टिप्लाई नहीं हो ना माइनस 5 एन रह गया ठीक है इते भी 2 एज इस ता इते भी 5 रह गया क्योंकि एलसी एम दे विच इत्तक होगे आपने को ले एन देन, देन की होगा क्रॉस मुल्टिप्लाई यू नो इट वैरी वेल आप 2 जड़ाओ इदर जाके मल्टिप्लाई हो चुगा मतलब 2 सेवन जा 40 माइनस 94 आ चुगा ठीक है मल्टिप्लाई करके देख सकते हो तुसी 36 प्लस 5 प्लस प्लस सुनदै तो 36 प्लस 5 किनना आया 41 एन वी आर लेफ्ट विद माइनस 5 तो आनो अगर LCM लेंच कोई प्रब्लम हो डिया तुसी रपीट करो LCM नो मतलब दुबारा तो करके देखो जिनने भी वेज मैं बोल ले है वीडियो नो दुबारा रिवर्स करो, बैक करो, दुबारा सुनो कि मैंने की क्या सी हुरकेड़े तरीके ना solve करके देख सकते है तुसी तिननो तरीके है जमाओ जड़ा थानो good लगूगा ओदेना तुसी continue करो ओके, ता आपा हमने इस रूम अगे solve कर देखो हां जी बेटे, तह 41 भी इददर आ गया फिर, ए माइनस सा हो गया and माइनस माइनस is प्लस 5 13 ते माइनस 35 ठीक है, माइनस 135 माइनस 5N, होकी बेटे आर्राइट, now and the value find out करनी है माइनस 135 ओवर माइनस 5, माइनस नाल माइनस कट हो गया, and 5 twos are 10, 5 sevens are 35, 135 नो आपां 5 नाल डिवाइड करके, तुसी चोटे बच्चे थोड़ी हो लेकिन माइनस नो फिर भी डिवाइड करके देखा रही है, क्योंकि तुसी मेरे लिए छोटे बच्चे ही हो 5 twos are 10, 3 5 sevens are 35 ठीक है, ओके 27, ता N किन्नी आगी 27 ता इदा मतलब है, number of terms किन्नी आगी है बेटे थे, number of terms are 27, एक चीज़ याद रखनी है, cross check करन्दा वे एवला है, smile okay, cross check करन्दा तरीका एवला है, कि जदो भी number of terms बता करनी है, होनी आनगियां, ओदों, तो आड़्डा अंसर, ना ही negative आओगा ना ही fraction चाओगा N हमेशा positive आओगी greater than 0 ही आओगी बेटे, इसलही ये भी इक तरीका है, check करन्दा अगर थो आड़ी कोई plus minus दी, mistake हो जान दिया क्योंकि ये साम एसर आदा सी गई ये जि मिस्टेक दी, बहुत सारी गुंजाईश थी that's why, okay बेटे, चलो फिर हुन अपना last question कर दिया question number 6 कर दिया hopefully थाननो समझारी होगी है ना राजे चलो फिर आपां कर दिया 6 साम, जी बेटे now one more google is there की पुछता प्या अपनो check, check करो की weather, k जेकर minus 150 is a term of the AP, कहनदा की check करो, पता करो की जड़ी minus 150 या, की ओएस AP दी तरम है गी है होना अपनो की पता हैगी की नहीं हैगी, अगर हैगी विया ते कित्थी आओगी, अपनी को ले series है, 11, 8, 5, 2 cut दी जा रही है, decreasing series है होता है, लेकिन he wants to ask us सानो पुछना एच आया गया question दे वेच्छ, की check करना सी, की minus 150 ये दिच आओगी या नहीं आओगी अपा शोर नहीं है जदो अपा शोर नहीं है, अपा इन्हों फिर AN मान लांगे, अपा लेट करके चाल लांगे, की मान लो भी हैगी है, ठीक है अपा मान के चाल पांगे, भी हैगी है AN इन वेच्ची आन दिया किते ना किते यहनु आपा solve करांगे and बाक्की चीज थानु में question दे end वेच दसुंगी जड़ी असली twist, असली गल, असली गुगली है ओपा end ते share करांगे okay, ता अपने को ले A1, this is A2, this is A3 and this is A4 and so on right, okay ता A अपने को ले किया 11, very nice question it is एदे विच बहुत रिये mistakes हो जान दिया ने बच्चे लिया, A is 11 D किनना आएगा बेटे A2 minus A1 G, हंजी A2 minus A1 8 minus 11, that is plus minus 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 3 मतलब D is minus 3, right अब आगे की बात, आगे की बात ये है कि उसने पूछा था कि चेक करो कि ये इसमें आएगी ये नहीं आएगी, मैं मान के चल पढ़ती हूँ कि आएगी ठीक है, मानने में क्या जाता है हर्ज क्या है मानने में मैथ में तो वैसे ही बहुत कुछ मानते हैं चलो, तो let हम कह लेते हैं, कि let मतलब मान लो कि मान लो कि 150, minus 150, sorry, इसमें आएगी ठीक है, मान लो a n is equal to minus 150, कि हमने मान लिया कि minus 150 है, चलो जी पंजाबी चार्च आने हैं, कि मान लेने हैं, कि a n जड़ाओ की है गया, minus 150 है यानि कि, यदि कोई भी टर्म है गी है a n दा फॉर्मूला ता सी पुल नहीं ना, a plus n minus 1 into d, right okay, a n किना सी, फिर minus 150, a किना सी चेक करो अपने कापी 11, n minus 1 into d, d किना minus 3 and मैं हमेशा कहनी है जदो तुछी d लिखनी है, d negative होवे put the bracket please okay, minus 150, 11 इसको multiply करेंगे, फटा-फट करो minus 3 n इसको करो, minus को minus के साथ multiply करोगे, तो क्या आएगा plus आएगा, plus 3 right, yes minus 150 okay, plus, plus, plus इस यह तो सबको पता है 14 minus 3 n okay, राजे 14 इदर शिफ्ट होजेगा 14 इदर शिफ्ट होएगा ते की बन जेगा minus 14 and minus 3 n right हाँ जी राजे, minus 150 minus 14, minus 3 n minus minus की होँदा है, plus यानि के 164 minus 3 n ठीक है n दी वैली फाइन आट करनी है, बेटे minus 164, minus 3, minus 0, minus कट होगया 9, हुन आपा 164 नो, मैं था नो कोशन दे स्टार्च क्या सी ना, मैं असली ट्विस्ट एन ते दस होँगी, तो सुनो 3, 3 5s आ, 15 1, 3 4s आ, 12 2 आया, एदा मतलब है कि जे कर मैं नो डिवाइट कर दियां ताही मेरे को लांद है, 54 इंटो 2 by 3, ठीक है 54 इंटो 2 by 3 ठीक है कि नहीं, 162 plus 1, मतलब कि जड़ा इदा N आगया न वो फ्रेक्शन चा गया, N का दे चा चुकी है, अपने को ले, फ्रेक्शन फ्रेक्शन दा मतलब है, बटे विच, पंजाबी चेनू की कहन दे है, बटे हिंदी चेनू की कहन दे है, भिन यानि एक भिन संख्या आगी, मतलब बटे चले, आउच्टे हर वाली Now the twist is मैंदानों थोड़ी देर पहला, पिछले सामदे विच अपने 5th कोशन दे, 2nd parts 10 की हटिया बेटे की, N का दे वी negative नी आ सक दी, N का दे वी जड़ी 150 माइनस अपना सब्पोज की थी सी न भी एदे वेची, A, N होगी एदा मतलब है, अवर सब्पोजिशन इस रॉंग, असी जड़ा मन्यासी, ओ गल्त है इसलही, A माइनस 150 एदी टर्म नहीं होगी अपना की में लिखांगे? अपना कदे वी बटे वाली यानि के पिन नहीं हो सक्दी जेकर ये नहीं हो सक्दी एदा मतलब है माइनस 150 is not the is not the term of the series, पंजाब भी पटा पर लिखलो, कि एदा मतलब है कि माइनस 150 एस सीरीज दी टर्म नहीं है हैपी? येस हैपी ही रहना चाहिदा है ते रेनो मैम दी क्लास नो हमेशा अटेंड करना चाहिदा है एक अख छोटी होगी, एक अख वड़ी होगी, डॉं वरी ओके बेटे, होफुली तुसी वीडियो नो एंड तक वाच किता हुए है सारे सम्स भी कर लेने ते मैं थानू, क्योंकि होना अपने देवस्मार्ट स्कूल दा इंस्टा ते भी पेज है गया मैं इदे डिस्क्रिप्शन दे वेचना इंस्टा दे पेज दा लिंक दाऊंगी अगर तुसी सारे इंस्टा ते है गयो तुसी कुछ पुच्छना चांदे हो मैंनो या कोई साम बारे या होर एक्स्ट्रा स्टेटमेंट साम सॉल्ड करन ली चाहिए दियाने ता मैं थानू उत्थे तुसी मैंनो मैसेज करो and I will post over there ठीक है बेटे वीडियोस वाच कर दे रहा हो मैंनो support कर दे रहा हो thank you so very much bye see you take care